हेलो एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक वर्मा है और आप मुझे Delhi Knowledge Track पे देख रहे हैं। सबसे पहले मैं अपनी थोड़ी सी इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। मैं 2016 के सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम के through Indian audit and account services में सेलेक्ट हुआ था। अब 2017 के सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम के थ्रू मुझे बत्तीसवां रैंक हासिल हुआ है, जिससे मुझे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस अलॉट हुआ है। मैंने अपना BTech computer science and engineering में किया है फ्रॉम आईआईटी दिल्ली, 2016 में पास आउट हुआ हूँ। अब मैं आपको इस service Indian audit and account service के बारे में विस्तार में बताऊंगा, इसकी ट्रेनिंग के बारे में, इसके कंटेंट के बारे में और इसके इस सर्विस में बेसिकली क्या है और कैसे इसमें आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस सर्विस में आने के बाद। सो, सबसे पहले शुरू करते हैं कि Indian audit and account services क्या काम करती है। तो Indian and audit and account services, जैसे कि आप इसके नाम से देख सकते हैं, ऑडिट और अकाउंट्स का काम करती है। बेसिकली सबसे पहले अकाउंट्स की बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट्स को वैलिडेट करती है, सर्टिफाई करती है और स्टेट गवर्नमेंट्स के अकाउंट को कंपाइल एवं सर्टिफाई करती है। दूसरी चीज़ ये ऑडिट्स करती है। आपको पता होगा कि गवर्नमेंट वेरियस स्कीम्स चलाती है और वेरियस प्रोग्राम्स चलाती है। इसके अलावा आपको पता है कि सेंट्रल पीएसयूज़ और स्टेट के पीएसयूज़ हर साल कुछ एक्टिविटी करते हैं एक पर्टिकुलर एरिया में, तो उनकी पूरी परफॉर्मेंस की, उनकी पूरी स्कीम्स की, उनकी फाइनेंशियल और कंप्लायंस और परफॉर्मेंस ऑडिट का काम Indian audit and account services करती है। बेसिकली फाइनेंशियल ऑडिट में हम देखते हैं कि उन्होंने जो अपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रेजेंट की है, डेटा प्रेजेंट किया है, वो कितनी हद तक उन्होंने करेक्टली प्रेजेंट किया है, कितना फेयर और ट्रू ट्रू व्यू वो प्रेजेंट करता है। कंप्लायंस ऑडिट में हम देखते हैं कि कितना वो रूल्स को फॉलो करते हुए अपना काम का निर्वहन करते हैं। और तीसरा हम देखते हैं कि परफॉर्मेंस ऑडिट में उन्होंने जो स्कीम लाई, जो ऑब्जेक्टिव से वो स्कीम लाई, वो कितनी हद तक वो ऑब्जेक्टिव वो क्वालिफाई कर पाए। तो ये एक ब्रीफ ओवरव्यू है कि Indian audit and account services actual में देश में करता क्या है। अब हम चलते हैं कि इसकी ट्रेनिंग के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। मैंने Indian audit and account services की ट्रेनिंग 11 दिसंबर 2017 को ज्वाइन की थी। इसकी training national academy of audit and accounts Shimla में होती है। सबसे पहले 11 दिसंबर से लेके अगले 11 दिसंबर तक एक साल ऑलमोस्ट इसको फेज़ वन कहते हैं ट्रेनिंग के पार्ट को। इस फेज़ वन के दौरान बेसिकली एकेडमिक्स पे फोकस होता है, जिसमें हमारी रेगुलरली क्लासेस लगती हैं एकेडमी में। इसके अलावा वेरियस अटैचमेंट्स और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स होता है।
तो बेसिकली पूरा साल दो भागों में डिवाइडेड होता है, जिसको हम सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू कह सकते हैं। सेमेस्टर वन छः महीने का होता है, जिसमें हम बेसिकली कमर्शियल ऑडिट के बेसिक्स और पब्लिक सेक्टर ऑडिटिंग के बेसिक्स पढ़ते हैं। और सेकंड सेमेस्टर में हम स्पेसिफिक एरियाज़ में जाते हैं कि सेंट्रल पीएसयूज़ का ऑडिट करना हो या फिर अगर गवर्नमेंट ऑटोनॉमस बॉडीज़ का या गवर्नमेंट सेक्टर का ऑडिट करना हो तो उसे कैसे करना है। जनरल शेड्यूल हमारा ये रहता है कि वीकडेज़ पे हमारी क्लासेस साढ़े नौ से साढ़े पाँच तक होती है, जिसमें कि पूरा दिन चार चार सेशंस में डिवाइडेड होता है और बीच में कुछ ब्रेक्स फॉर लंच और टी रहते हैं। जनरली चार क्लासेस होती है और क्लासेस काफ़ी डाइवर्स होती है। जनरली हमारे डायरेक्टर्स जो कि एकेडमी में प्लेस्ड हैं, जो कि Indian audit and account services से ही हैं, वही क्लासेस लेते हैं, पर कभी-कभी बाहर के प्रोफेसर्स या बाहर के एक्सपर्ट्स को भी स्पेशल सेशंस लेने के लिए बुलाया जाता है। इन चार सेशंस जनरली एकेडमिक्स या जनरली जो कोर मटेरियल है उस पर फोकस्ड होता है, पर कभी-कभी जैसे जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो as a administrator, as a civil servant हमें पता होनी चाहिए, जैसे कि एथिकल इश्यूज़ या फिर गवर्नेंस इश्यूज़ या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़, उन पे भी क्लास होती है। आफ्टर क्लासेस जनरली बच्चे स्पोर्ट्स या फिर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं। सैटरडेज जनरली हमारे ट्रैक के लिए, शॉर्ट ट्रैक्स के लिए रहते हैं, जैसे कि हमने पूरे शिमला में काफ़ी ट्रैक्स किए हैं, जैसे तारा देवी, श्योग, शाली। लॉन्ग ट्रैक होता है जनरली हिमालयाज़ में होता है, हिमाचल में। शॉर्ट ट्रैक्स के अलावा हम काफ़ी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं। हमारे जो एकेडमी है वहाँ पे एक फुल फ्लेज्ड टेनिस कोर्ट है और इसके अलावा एक full fledged gym, squash courts और टेबल टेनिस का कोर्ट और पूल और अदर फैसिलिटीज़ भी खेलने के लिए अवेलेबल हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में हम कल्चरल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें कि हम डांस, म्यूज़िक और ड्रामा में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा है कि सोशल एक्टिविटीज़ में अगर आपका रुझान है तो उसके लिए भी आपको एकेडमी पूरा स्कोप देती है। हमारे यहाँ हम हमारे ऑफिसर ट्रेनिंग्स के थ्रू एक क्रेच चलाया जाता है, जिसमें कि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के बच्चों को आधा दिन रखा जाता है और उनकी पढ़ाई का, उनके खान पान का ओटीज़ के द्वारा, ऑफिसर ट्रेनिंग्स के द्वारा ध्यान रखा जाता है। इसके अलावा जैसे कि हम क्लीनलीनेस ड्राइव्स या फिर अवेयरनेस ड्राइव्स पे जाते हैं ताकि एक एडमिनिस्ट्रेटर की क्वालिटीज़ हम हमारे अंदर आएँ। तो ये बेसिकली जनरली हमारा ओवरऑल शेड्यूल रहता है जबकि हम एकेडमी में हैं। जब हम एकेडमी में नहीं होते तब हमारी अटैचमेंट्स लगती हैं। अटैचमेंट्स जनरली हमारी कोर्स रिलेटेड रखती है, जैसे कि पहली अटैचमेंट हमारी आरबीआई और सेबी में लगी थी मुंबई में, जिसमें कि हमें थोड़ा मॉनेटरी इश्यूज़ पे एनलाइटन किया गया था। दूसरी हमारी अटैचमेंट NIPFP, National Institute of Public Finance and Policy, Delhi में लगी थी, जिसमें कि हमें गवर्नमेंट पॉलिसी मेकिंग और फाइनेंशियल इश्यूज, गवर्नमेंट फंडिंग के बारे में बताया गया था। इसके अलावा हमारी अटैचमेंट्स हमारी प्रोफेशन स्पेसिफिक एरिया जैसे कि फॉरेस्ट अटैचमेंट धर्मशाला में, ट्रेजरी अटैचमेंट पालमपुर में, और ये सब अटैचमेंट्स पीडब्ल्यूडी ऑफिस अटैचमेंट्स कुल्लू मनाली में लगी थी, जिसके जिसमें हमने अपने कोर्स को कैसे हम प्रैक्टिकली अप्लाई करते हैं फील्ड में वो भी देखा, और इसी के साथ साथ हम उस जगह से भी अवगत हुए जहां वो अटैचमेंट थी। उसके बाद हमारी अटैचमेंट आईआईएम अहमदाबाद में लगी, जिसमें कि दो हफ्ते का एक कोर्स था ऑन बेसिक फाइनेंस, जिसमें कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर का इंटरफेस और कैसे पब्लिक फाइनेंस और प्राइवेट फाइनेंस वर्क करता है उसके बारे में हमने सीखा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फेज़ वन में काफ़ी अटैचमेंट्स होती रहती हैं, जिससे कि आपको अलग अलग एरियाज़ के बारे में सिखाया जाता है जो कि आपके प्रोफेशन के स्पेसिफिक है। इसके बाद फेज़ वन के बाद एक एक महीने का भारत दर्शन होता है, जिसमें कि हम देश के अलग विभिन्न विभिन्न भागों भागों में जाते हैं। नॉट ओनली हम ये देखते हैं कि सुंदरता और हिस्टोरिकल एथिकल वैल्यू और कल्चरल एनवायरनमेंट वैल्यू क्या है हमारे देश के धरोहर की, बल्कि हम ये भी देखते हैं कि देश के लोगों की, देश की असली स्थिति क्या है। इसके बाद भारत दर्शन के आने के बाद हमारे आठ महीने का on the job training OJT शुरू होता है, जो कि दिसंबर से लेके अगस्त तक चलता है। इस ओजेटी में दो भाग में ये डिवाइडेड है, चार चार महीने का। चार महीने हम अकाउंट ऑफिसेज में रहते हैं और चार महीने हम ऑडिट ऑफिसेज में रहते हैं। इसमें हम बेसिकली उस ऑफिस से अटैच होकर उसकी एक्टिविटीज़ को बहुत क्लोजली मॉनिटर करते हैं और उसमें अपना कंट्रीब्यूशन भी देते हैं और उसमें उससे सीख भी लेते हैं, लर्निंग्स भी लेते हैं और वीकली हमें रिपोर्ट्स देनी पड़ती हैं। इसके अलावा चार महीने का पहला जब अकाउंट का part on the job training ख़त्म होता है तो हम वापस एकेडमी आते हैं दो हफ्ते के लिए और फिर हम बताते हैं कि हमने क्या सीखा उस अकाउंट्स के ओजेटी में। उसके बाद वैसे ही जब हम चार महीने का ऑडिट का अपना अटैचमेंट करते हैं ऑन द जॉब ट्रेनिंग, फिर हम वापस आके एकेडमी बताते हैं कि हमने क्या सीखा। इसी के साथ जब हम फेज़ टू में वापस आते हैं तो हमारा जो हमारे से एक साल जूनियर बैच है उसके साथ भी हमारा इंटरेक्शन होता है। तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है कि हम सीखते हैं और सिखाते भी हैं। उसके बाद जब ये सब आठ आठ महीने का ऑन द जॉब ट्रेनिंग ख़त्म होता है तो एक फ़ाइनल एक महीने का हमारा कोर्स वापस से एकेडमी में लगता है, जिसमें कि हम अपनी पूरी लर्निंग्स को सॉलिडिफाई करते हैं और प्रेजेंट करते हैं और इसके साथ ही हम हमारा एक हफ्ते का अटैचमेंट होता है। जैसे कि अगले साल इंटरनेशनल अटैचमेंट जो एक हफ्ते का है वो यूएन में होने वाला है, जिसके लिए हम न्यूयॉर्क जाएंगे एक हफ्ते के लिए।
ये मैंने आपको पूरा ओवरऑल ओवरव्यू दिया है अपने ऑडिट एंड अकाउंट्स सर्विसेज की ट्रेनिंग के बारे में। इसके अलावा मतलब हम काफ़ी कुछ सीखते हैं, जैसे अगर हमारे यहाँ एक अभिव्यक्ति प्रोग्राम है जिसमें कि हम फोटोग्राफी कंपटीशन करने वाले हैं, जिसमें हमने अपने पूरे ऑडिट एंड अकाउंट सर्विसेज के ऑफिसर्स से फ़ोटोग्राफ्स और जो उन्होंने अच्छी अच्छी फ़ोटोग्राफ्स वेरियस एरियाज़ में खींचे वो मांगी है, और फिर उससे डिसाइड होगा कि किसकी पेंटिंग या किसकी फ़ोटो सबसे अच्छी सराही गई और सबसे उनको अवार्ड दिए जाते हैं। ये जो फोटोग्राफी का कंपटीशन है, इसका प्रेजेंटेशन फिर हम शिमला के गेटी थिएटर में भी प्रेजेंट करते हैं, जो फिर कॉमन लोगों के लिए और टूरिस्ट के लिए ओपन किया जाता है। तो इस तरह से काफ़ी एक्टिविटीज़ रहती है और काफ़ी एक्साइटिंग और मिक्स्ड शेड्यूल रहता है हमारी एकेडमी की ट्रेनिंग का, और इससे हमें ग्रूम किया जाता है और ट्रेन किया जाता है कि आपको फील्ड में कैसे एक अच्छा सिविल सर्वेंट बनना है, कैसे एक अच्छा ऑडिट एंड अकाउंट सर्विसेज का ऑफिसर बनना है, और उसमें हमें मदद दी जाती है। सो, अब मैं अपने ऑडिट एंड अकाउंट सर्विसेज की ट्रेनिंग के थोड़े स्पेसिफिक्स में जाना चाहूँगा और बताना चाहूँगा कि हमारे सर्विस का क्या करियर प्रोग्रेशन रहता है। बेसिकली जैसे ही हम ट्रेनिंग ख़त्म करते हैं दो साल की, हम एज अ डीएजी पोस्ट होते हैं और एज अ डीएजी हम एटलीस्ट दो साल पोस्ट होने के बाद हमारी फर्स्ट प्रमोशन हमें मिलती है। चार साल training plus as two years DAG रहने के बाद जो हमें फर्स्ट प्रमोशन मिलती है, उससे हम बेसिकली एक हाई लेवल पे जाते हैं। उसके और चार साल बाद full eight years of service के बाद हम एज सीनियर डीएजी पोस्ट होते हैं। After sixteen years of our service हम एज एजी तैनात होते हैं various audit and accounts departments में, और उसके 25 साल ऑफ सर्विस के बाद हम एज प्रिंसिपल एजी अपॉइंट होते हैं, और उसके दो साल 25 प्लस दो साल सर्विस के बाद हम एच ए जी प्लस स्केल पे आते हैं, जिस जिससे हम ए डी I level पे पहुंचते हैं, और हाईएस्ट हमारा डेप्यूटी CAG लेवल है जो कि डी I level है। तो ये है बेसिक करियर प्रोग्रेशन, और इसमें काफ़ी एवेन्यूज़ है आपको। आप ऑडिट ऑफिस में काम कर सकते हैं, आप अकाउंट ऑफिस में काम कर सकते हैं, आप कमर्शियल सेक्टर में पी एस यूज़ का ऑडिट कर सकते हैं, साथ ही साथ आप एम्बेसीज़ का ऑडिट करते हैं, आप फॉरेन अटैचमेंट्स, फॉरेन ऑडिट्स पे जाते हैं, जैसे यूएन के ऑडिट पे या डब्ल्यूटीओ के ऑडिट पे या हु या एफएओ के ऑडिट पे, और ये काफ़ी डाइवर्स रहता है ऑडिट, और जो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस आपको मिलता है वो आपको काफ़ी हेल्प करता है आपके स्किल्स को डेवलप करने में। इसी के साथ अलग-अलग सेक्टर्स का ऑडिट करना, जैसे जनरल सेक्टर का ऑडिट करना, सोशल सेक्टर का ऑडिट करना, इकोनॉमिक, रेवेन्यू, एनवायरनमेंट ऑडिट करना, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स का ऑडिट करना, ये सब हमें डाइवर्सिटी देता है। इसी के साथ आपका रोल भी डाइवर्स रह सकता है। जब आप डीएजी और सीनियर डीएजी के लेवल पे आप ऑडिट डिपार्टमेंट में रह सकते हैं, आप अकाउंट्स ऑफिस में रह सकते हैं, आप एडमिनिस्ट्रेशन को हैंडल कर सकते हैं। तो मतलब आपका रोल काफ़ी डाइवर्स रहता है इस सर्विस में। इसके अलावा सिविल सर्विसेज में आने के बाद आपके पास एवेन्यूज़ होते हैं दूसरी सर्विसेज में ऑन डेपुटेशन जाने में। For example an AG level officer joint secretary level पे तैनात हो सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट पे ऑन डेपुटेशन, या फिर वेरियस डिपार्टमेंट्स जनरली अपने financial advisers audit and account services से ही अपॉइंट करते हैं। तो ये हमें काफ़ी स्कोप देता है ना ना सिर्फ अपनी सर्विसेज में अच्छा करने का, बल्कि अदर सर्विसेज में भी जाके अपना हुनर दिखाने का और कुछ कंट्रीब्यूट करने का। साथ ही जो स्किल्स हम डेवलप करते हैं ऑडिटिंग के और फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स को समझने के, वो हमारे हेल्प करते हैं हमारी स्किल सेट डेवलप करने में। और यहाँ के बाद हम basically as good financial and auditing information आने के बाद हम स्पेशलाइज कर सकते हैं इन दोनों सेक्टर्स में। इसके बाद सर्विसेज के प्रोज एंड कॉन्स की मैं बात करूंगा। सबसे पहले मैं सर्विसेज के प्रोज पे आना चाहूँगा। ये काफ़ी डाउट रहता है एस्पायरेंट्स के मन में कि किस लेवल पे ऑडिट एंड अकाउंट सर्विसेज को भरा जाए, तीसरे नंबर पे, पहले, दूसरे, तीसरे। एस्पायरेंट्स हैं जिन्होंने क्लियर किया सिविल सर्विस का एग्ज़ाम 300 और 350 के रैंक की रेंज में, जनरली वो यहाँ सर्विसेज में अपॉइंट होते हैं। तो generally they put audit and account services as their fourth or fifth preference after IAS, IFS, IPS and uh, income tax, IRS, income tax. तो जनरली लोगों के मन में डाउट रहता है कि ये सर्विस वीज़ा वी IAS या वीज़ा वी IRS IT कैसी है। तो उसके लिए आपको ये जो मैं प्रोज एंड कॉन्स बताने वाला हूँ वो मददगार साबित हो सकते हैं। फर्स्ट मैं प्रोज की बात करूँगा। Indian audit and account services का सबसे बड़ा प्रो है इसकी इंडिपेंडेंस। जैसे कि आपको पता होगा कि Indian audit and account services directly comes under CAG। तो जो भी इंडिपेंडेंस कॉन्स्टिट्यूशन में आपने पढ़ा होगा CAG को मिला है, वो उन्होंने डेलीगेट किया Indian audit and account services के ऑफिसर्स पे। इससे क्या होता है कि हमारे काम पे अनड्यू प्रेशर्स नहीं आते और हम अपना काम एक इंडिपेंडेंट एनवायरनमेंट में रह के इंडिपेंडेंटली एनालाइज करते हैं गवर्नमेंट के अकाउंट्स और उन पे कमेंट करते हैं, और फिर वो जो भी हम रिपोर्ट्स देते हैं वो पीएसी में जाती है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पे, और उनमें उन पर एक्शन लिया जाता है। इसी के साथ साथ जो आ, हमारी रिपोर्ट्स जाती हैं वो मतलब आपको पता होगा जो काफ़ी पॉपुलर रिपोर्ट्स रही हैं, 2G report, coal scam report और CWG स्कैम रिपोर्ट, वो काफ़ी सराही गई है और उससे काफ़ी कंस्ट्रक्टिव चेंजेस आए हैं। फॉर एग्जांपल 2G केस के बाद से necessary auctioning of government natural resources शुरू हुआ है, जो कि हमारे देश की नेचुरल रिसोर्सेज को सेव करने में काफ़ी सालों तक कारगर रहेगा और काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो सबसे पहले तो मैंने इंडिपेंडेंस की बात की। अगली बात मैं अपनी सर्विस की करना चाहूँगा कि जो कंटेंट आपको प्रोवाइड होता है, जो स्पेशलाइजेशन आप जो ऑडिटिंग और फाइनेंशियल सेक्टर और फाइनेंशियल सर्विसेज और एरियाज़ में डेवलप कर सकते हैं यहाँ सर्विस लेने सर्विस में आने के बाद, वो मतलब एक जनरलिस्ट व्यू से बहुत आप डेवलप नहीं कर सकते। अगर किसी सर्विस में बहुत जनरलिस्ट ओपिनियन है या मैनेजमेंट इन्वॉल्व है तो उससे बेटर है कि ये सर्विस आपको थोड़ा स्पेशलाइजेशन करने में मदद करता है और उसी के साथ आपको डाइवर्सिटी भी देता है कि आप अदर अदर सर्विसेज में डेपुटेशन पे भी जा सकते हैं और इंटरनेशनल बॉडीज़ का ऑडिट भी कर सकते हैं। जब आप इंटरनेशनल बॉडीज़ का ऑडिट करते हैं तो उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से करते हैं, जो कि आपको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को जानने में बहुत मदद करता है। इसके अलावा सर्विसेज के अदर फ़ायदे ये हैं कि मतलब पर्क्स अच्छे हैं इसमें सर्विस में रहने के, वर्क लाइफ बैलेंस काफ़ी अच्छा मेंटेन होता है, क्योंकि वर्क मतलब आप वर्क भी अच्छे से काम कर सकते हैं अपने ऑफिस में रह के और अपनी लाइफ को भी अच्छे से, पर्सनल लाइफ को भी अच्छे से रह सकते हैं। तो वर्क लाइफ बैलेंस काफ़ी अच्छे से मेंटेन होता है इस सर्विस से। इसके अलावा अब अगर मैं कॉन्स पे आऊँ सर्विस के, तो बेसिकली थोड़ा पब्लिक इंटरेक्शन कम है। जो आपका इंटरेक्शन है वो बेसिकली डिपार्टमेंट्स और सर्विसेज के ऑफिसर्स और हेड्स के साथ रहता है। जैसे कि एक सीनियर डीएजी लेवल का ऑफिसर डायरेक्टली एक डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी से डिस्कशन करता है और रिपोर्ट्स को एनालाइज करता है। और मतलब थोड़ा लोअर लेवल पे जो आपको पब्लिक इंटरेक्शन और थोड़ा पब्लिक इमेज और पब्लिक अपीयरेंस है वो थोड़ा इस सर्विस में कम रहेगा। दूसरा जो इम्पैक्ट आपको फील होता है अपनी सर्विस का, एक बार आपने रिपोर्ट बना दी और एक बार पार्लियामेंट में प्रेजेंट हो गई, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर्स और जो जो लोग एग्जीक्यूटिव जिनको एक्शन लेना उन रिपोर्ट पे, वो कितना एक्शन लेते हैं और कितना सही डायरेक्शन में एक्शन लेते हैं, वो एक इशू हमेशा रहता है। वो डिपेंड करता है कि पीएसी कितना एक्टिव है और वो आपने रिपोर्ट बना दी, आपका काम वहाँ ख़त्म हो जाता है, पर जो आपका काम का इफ़ेक्ट है वो दिखने में या तो टाइम लग सकता है या कभी कभार ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा इफ़ेक्ट आपको उस रिपोर्ट का ना दिखे, तो उसके फलस्वरूप आपको मे बी उतना सेटिस्फैक्शन अपने काम का ना आए कि आप ग्राउंड लेवल पे देख नहीं सकते। बट वो रोल है Indian audit and account services का कि हमें पॉइंट आउट करनी है वेरियस फ्लॉज गवर्नमेंट स्कीम्स में और अगर कंप्लाई हुआ कि नहीं हुआ, और जब हमने अच्छे से एक ऑब्जेक्टिव तरीके से उसको रिपोर्ट कर दिया, वहाँ पे हमारा रोल ख़त्म हो जाता है। तो वो हमारी सर्विस की इनहेरेंट कंस्ट्रक्शन में वो एलिमेंट डला हुआ है कि हमारा काम रिपोर्ट बनाने के बाद ख़त्म हो जाएगा और पीएसी को सपोर्ट करने तक हमारा काम सीमित है। तो ये हुई प्रोज एंड कॉन्स की बात सर्विसेज के बारे में। और इसके अलावा मैं कहूँगा कि सर्विसेज की ट्रेनिंग काफ़ी अच्छे से स्ट्रक्चर्ड है। हमारे जो डायरेक्टर्स हैं वो हमें काफ़ी डिसिप्लिन तरीके से, हमें सब तरह के एक्सपीरियंसेस के साथ साथ हमें एक अच्छा ऑडिटर बनाने में अपना पूरा जी जान झोंक देते हैं। तो ट्रेनिंग जो है वो वेरी बहुत काफ़ी अच्छे तरीके से स्ट्रक्चर्ड होने के साथ साथ मतलब काफ़ी अच्छे से इम्प्लीमेंटेड भी है। ये वीज़ा we मैं अदर GROUP A SERVICES के बारे में बात कर रहा हूँ। और जब जितना आप सर्विसेज में ट्रेनिंग के दौरान सीख पाएंगे उतना अच्छे से आप अपने सर्विस करियर के दौरान उसे इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। और उतना अच्छा, जैसे कहते हैं कि नॉलेज इज़ पावर, जितनी आपको नॉलेज होगी उतना अच्छे से आप अपने काम का निर्वहन कर पाएंगे। तो अच्छा है कि ट्रेनिंग यहाँ पे काफ़ी अच्छे से उस पर ध्यान दिया जा सकता है। तो आपके मन में ये सवाल आया होगा कि Indian audit and account services किस स्ट्रीम के लिए एक एज they सकता है। जनरली मैंने आपको जिस तरीके से बताया कि हमारी ट्रेनिंग बेसिकली कमर्शियल रिपोर्टिंग और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जो कि commercial sector as well as government sector में होता है, उसको स्टडी करने के अलावा उसको ऑडिट करने के बारे में भी है। तो इसमें एक कॉमर्स बैकग्राउंड का स्टूडेंट या फिर जिसने सीए कर रखा है उसके स्किल्स काफ़ी यूज़ होते हैं। मतलब उन लोगों को हताश होने की ज़रूरत नहीं है जिन्होंने ये स्ट्रीम्स नहीं की, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग इस तरह की तरीके से स्ट्रक्चर्ड है कि बेसिकली हमें बहुत फंडामेंटल लेवल से सब कुछ सिखाया जाता है। पर हालांकि इसके साथ साथ मैं कहना चाहूँगा कि अगर कोई कॉमर्स बैकग्राउंड या फिर कोई सीए बैकग्राउंड का कैंडिडेट है तो उसके लिए ये सर्विस काफ़ी हद तक वेल सूटेड है, बिकॉज उसने ये बेसिक्स पहले से किए होते हैं और वो इस सर्विस से ज़्यादा इनपुट गेन कर सकता है। दूसरा जो बेसिक स्ट्रक्चर रहता है हमारे सेमेस्टर का, वो रहता है कि हमारी पहली क्लासेस होंगी, वेरियस अटैचमेंट्स रहेंगी, उसके बाद एंड ऑफ द सेमेस्टर हमारा एग्ज़ाम होता है उस पर्टिकुलर सेमेस्टर का। जैसे कि हमारा पहला सेमेस्टर दिसंबर टू मई था, तो हमारे मई के एंड में एग्ज़ाम्स थे। आ, हमारा पहला डी, उसे डी कहते हैं, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम्स। डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करना ज़रूरी है to be posted, to be retained in the service. आपको छः चांसेस दिए जाते हैं उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, और अगर आप नहीं क्वालिफाई करते कर पाते तो उस सर्विस से आपको निकाल दिया जाता है। पर जनरली ऑफिसर ट्रेनीज फर्स्ट ही अटेम्प्ट में मैक्सिमम सब्जेक्ट्स को क्वालिफाई कर लेते हैं। ये डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम्स बेसिकली हेडक्वार्टर से बन के आते हैं और इसमें ट्रेनिंग एकेडमी का बस एग्जीक्यूटिव रोल होता है और प्रिपरेटरी रोल नहीं रहता। तो जो हेडक्वार्टर से क्वेश्चन पेपर्स आते हैं उनको हम उनके आंसर्स हमें लिखने होते हैं। इसी के साथ साथ थोड़ा प्रैक्टिकल कंपोनेंट भी इनमें रहता है, स्पेशली इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिट के एग्ज़ाम में, जिसमें कि हमें थोड़े बहुत एक्सेल पे या एक्सेस पे या database, various database management systems पे एग्ज़ाम्स देने होते हैं और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स रहते हैं। ये एग्ज़ाम्स जनरली मीडियम लेवल रहते हैं, ना बहुत इजी ना बहुत डिफ़िकल्ट। तो और एग्ज़ाम्स काफ़ी हद तक मतलब एक हफ़्ता पहले उनको अच्छे से पढ़ के, अच्छे से सीख के हम अच्छे से अपना परफॉर्मेंस उन एग्ज़ाम्स में दे पाते हैं। इसी के साथ साथ दूसरे सेमेस्टर में भी डी टूज़ होते हैं। जब जून से नवंबर के बीच में दूसरा सेमेस्टर ख़त्म होगा, नवंबर में हमारा दूसरा डी होगा। सिमिलरली वही शेड्यूल रहेगा डी वन वाला।
इसके अलावा OJT में हमें वीकली रिपोर्टिंग करनी होती है और हमें अपनी अटैचमेंट्स के बाद जो कि ग्रुप लीडर बने होते हैं उनको रिपोर्ट प्रेजेंट करनी होती है डीजी को कि हमने क्या सीखा क्या नहीं, और उससे बेसिकली वो एक रीइंफोर्सिंग पार्ट है कि हमने क्या सीखा वहाँ पे, वो इन प्रेजेंटेशन से और इन रिपोर्ट से रीइंफोर्स हो जाता है। तो जैसे कि आ, मैंने बताया आपको इस सर्विस के बारे में, अगर आपको कोई और डाउट है आपके मन में या आप कुछ और जानना चाहते हैं इस सर्विस के बारे में या सिविल सर्विसेज के प्रिपरेशन के बारे में, जैसे कि आप जानते हैं मैंने बिना कोचिंग के ये एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, तो उस बारे में आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप प्लीज़ इस वीडियो पे कमेंट कीजिए। और मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा ईमेल आईडी नोट कर लीजिए। मेरा ईमेल आईडी है verma zero three Abhishek at the rate Gmail dot com, V E R M A zero three A B H I S H E K at the rate Gmail dot com. इसके अलावा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और Delhi Knowledge Track की अदर वीडियोस अच्छी लगी हो तो आप कृपया Delhi Knowledge Track को लाइक, सब्सक्राइब और प्लीज़ कमेंट कीजिए। Thank you.